सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। थंबनेल में आपने बिल्कुल ही सही देखा है, ये कोई झूठ नहीं है। nitrazepam tablet से व्यक्ति की मौत तक हो जाती है। वैसे तो साइकेट्रिक डॉक्टर जो मनोरोग चिकित्सक है, साथ ही जो फिजिशियन डॉक्टर है, यह इस टेबलेट को ज़्यादातर एडवाइस करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी कंडीशन है उसमें nitrazepam जानलेवा हो जाती है। वह कौन सी कंडीशन है, साथ ही इस nitrazepam का प्रयोग कब कब किया जाता है, क्या नाम से इसको मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, कितनी मात्रा में तथा कितने दिनों तक डॉक्टर द्वारा मरीज को लेने की सलाह दी जाती है, साथ ही nitrazepam के लिए एक ट्रेंडिंग न्यूज़ अभी चल रही है, वह कौन सी है, ये तथा इसके अलावा कोई अन्य आवश्यक जानकारियाँ इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित आदिच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। nitrazepam एक बेंजोडाइजेपिन क्लास की दवा है जो शॉर्ट टाइम हाइप्नोटिक इफेक्ट रखती है। इसी कारण से इसे नींद की दवा कहा जाता है। यह सेडेटिव इफेक्ट भी रखती है, इसलिए इसे मनोरोगों में साइकेट्रिक डॉक्टर एडवाइस करते हैं और कई बार इस दवा का प्रयोग मसल रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है उनको ठीक करने के लिए लिया जाता है। लेकिन किस प्रकार की मसल रिलेटेड प्रॉब्लम, इसको हम बाद में जानेंगे, पहले हम इसकी अदर इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। अगर इस टेबलेट की स्ट्रेंथ की बात करें तो यह टेबलेट 2.5 मिलीग्राम, 5 मिलीग्राम तथा 10 मिलीग्राम की अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल, जिसे डॉक्टर द्वारा मरीज की नीड के अकॉर्डिंग एडवाइस किया जाता है। हो सकता है यह nitrazepam नाम आप में से काफ़ी दोस्तों के लिए नया हो, यह अनजान सा लग रहा हो। हम उन नाम को जान लेते हैं जिससे कि आप इस टेबलेट को जानते हैं, उसे हम इसके ब्रांड नेम कहते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि Nitrosun tablet, Nitravet tablet, Nitrom tablet, Nira tablet, यह इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है जिससे आप इसको जानते हैं। और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपको मिल जाए, कोई भी ब्रांड आपको मिले, लेकिन एक बात ध्यान रखिए, इसका जो मेन कंपोजिशन है, मेन दवा का नाम है nitrazepam ही होना चाहिए। अब इसके यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि ये हाइप्नोटिक सेडेटिव क्लास की दवा है तो इसका मुख्य रूप से प्रयोग insomnia नाम की बीमारी को ठीक करने के लिए लिया जाता है। यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति को नींद नहीं आती, नींद आने पर बीच बीच में खुल जाती है, अगर एक बार नींद खुल जाए तो वापस उसे नींद नहीं आती, लंबे समय तक लगातार वह नहीं सो सकता। इस स्थिति को हम insomnia कहते हैं और सामान्य भाषा में इसे हम नींद नहीं आने की समस्या कहते हैं।
इस स्थिति में nitrazepam tablet दी जाती है। साथ ही insomnia में यह nitrazepam tablet Diazepam से भी बेहतरीन है। जी हाँ दोस्तों, Diazepam जो tablet है यह नींद की काफ़ी अच्छी दवा है, लेकिन इससे भी बेहतरीन रिजल्ट यह nitrazepam बताती है। अगर आप में से कोई Diazepam के बारे में डिटेल देखना चाहता है तो इसके लिए मैंने पहले ही अलग वीडियो बनाए, ऊपर आई कार्ड पर क्लिक करके देख सकते हैं, साथ ही डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ क्लिक करके Diazepam के बारे में पूरी डिटेल आप जान सकते हैं। इस दवा की सेडेटिव प्रॉपर्टी होने के कारण इसको एपिलेप्सी में भी कई बार एडवाइस किया गया जिससे कि कन्वल्सन रुक सके। हालांकि काफ़ी अच्छा इफेक्ट मिला, Clonazepam से भी ये बेटर रिजल्ट देती है, लेकिन इसकी पूरी तरह से स्टडी नहीं हुई है तो सभी डॉक्टर इसका प्रयोग इसलिए नहीं लेते। साथ ही कोई मरीज है जिसको ब्रेन में डैमेज होने के कारण या किसी बड़ी बीमारी के कारण याददाश्त की समस्या हो गई हो, फॉरगेटफुलनेस उसे लग रही हो, कुछ प्रॉपर चीज़ें याद नहीं रह रही हो, तो उस समय भी यह tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है। साथ ही जैसा हमने जाना था कि मांसपेशियों की जो समस्या है उसको ठीक करने से दिया जाता है, क्योंकि ये मसल रिलैक्सेशन के रूप में भी कार्य करता है। यदि किसी व्यक्ति के मसल में स्टिफनेस हो, खिंचाव आ गया हो, तनाव आ गया हो, तो उसको नॉर्मल करने के लिए यह दवा डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। तो इस तरह से अलग अलग बीमारियों में इस दवा का प्रयोग लिया जाता है। इस nitrazepam tablet के बारे में एक न्यूज़ भी अभी चल रही है कि इस tablet का प्रयोग व्यक्ति नशे के लिए लेते हैं, इसीलिए इसकी स्मगलिंग भी होती है। इसे पानी में या किसी ड्रिंक में मिलाकर पीने पर चार से पाँच घंटे तक वो नशे में रहता है। इसी कारण से इसे न्यू ईयर पार्टी में और अन्य पार्टियों में भी सप्लाई किया जाता है। यहाँ पर इस न्यूज़ को मुझे बताने का तात्पर्य यह है कि आप लोगों को भी पता रहे, अगर इसको ज़रूरत से ज़्यादा बिना डॉक्टरी एडवाइस लेते हैं तो ये नशे में तब्दील हो जाती है और आपको आदत भी पड़ सकती है, जिसको छोड़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो आप यहाँ पर यह ध्यान रखें कि इस tablet का प्रयोग बिना डॉक्टर की सलाह नहीं करें। अगर इस tablet के साइड इफेक्ट के बारे में बात करें, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट देखेंगे उसमें सिर चकराना, सिर दर्द होना, अकेलापन महसूस होना, चक्कर आना, साथ ही अपना बैलेंस नहीं बनाना पड़ा, इनबैलेंसिंग होना, मतलब शराब पीने के बाद जैसे व्यक्ति खड़ा नहीं हो पाता उसी तरह से इसका साइड इफेक्ट होता है। साथ ही कुछ स्टडी में बताया गया है कि लंबे समय तक इसका प्रयोग लिया जाए तो कैंसर भी इससे हो सकता है। और एक और इसका बड़ा साइड इफेक्ट है जिसके लिए मैंने थंबनेल में लिखा था कि इससे मौत भी हो सकती है। तीन सौ दो बच्चों पर इसका रिसर्च किया गया था जिसमें पाया गया कि जो चार साल से छोटे बच्चे उनको nitrazepam tablet एपिलेप्सी के लिए दी गई तो उसमें कई बच्चों की सडन डेथ भी हो गई। इस कारण से चार साल से छोटे बच्चों में इसे नहीं दिया जाता और इसी कारण से मैंने थंबनेल में भी यह सभी लिखा था। अगर किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट जिनके बारे में हमने बात की है, इसके अलावा कोई दूसरा साइड इफेक्ट मिले तो तुरंत इस tablet को बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं इस tablet को किस तरह से दिया जाता है, क्या इसकी डोज होती है, कितनी मात्रा लेनी होती है। एडल्ट में अगर इसकी डोज की बात करें तो पाँच मिलीग्राम से लगाकर दस मिलीग्राम जितनी मरीज को आवश्यकता होती है डॉक्टर के द्वारा उन्हें दी जाती है।
जो बुजुर्ग व्यक्ति है, सीनियर सिटीजन है, उन्हें 2.5 मिलीग्राम की टेबलेट से शुरुआत की जाती है, फिर आवश्यकता अनुसार इसको बढ़ाया या घटाया जाता है। यह डोज इसकी रहती है और इस टेबलेट को हमेशा एक ही लेनी होती है, रात को सोते समय लेनी होती है। अगर इसका बेटर रिजल्ट पाते हैं तो रात को सोने के एक घंटे पहले लें या रात का जो खाना खा रहे हैं उसके 10 या 15 मिनट पहले आप ले लें तो बेटर आपको रिजल्ट मिलेगा। और बच्चों में जब इसको दी जाती है, जब चार साल से बड़ी उम्र के बच्चों में दी जाती है, तो इसकी कैलकुलेशन उसके बॉडी वेट से होती है, जो कि 0.3 मिलीग्राम से लगाकर एक मिलीग्राम प्रति केजी, और जो रिजल्ट आता है उसको डिवाइडेड बाई थ्री डोजेज में करके डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। और यह डोज कैलकुलेशन बच्चे के 30 किलोग्राम तक ही की जाती है। अगर इससे ज़्यादा होती डोज कैलकुलेशन डॉक्टर द्वारा अलग तरीके से की जाती है। तीस किलो तक के बच्चे को इस तरह से डोज कैलकुलेट करके दिया जाता है। यहाँ पर डोज की जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी है सिर्फ आपके नॉलेज के लिए दी है, ऐसा नहीं कि आप खुद से टेबलेट ले लें। इस टेबलेट को सिर्फ डॉक्टर के द्वारा एडवाइस करने पर ही आपको लेना है। कुछ पेशेंट है जिन्हें इस टेबलेट को नहीं लेना चाहिए, जैसे कोई व्यक्ति है जो अल्कोहल बहुत ही ज़्यादा ले रहा हो, कोई ड्राइवर है ड्राइविंग बहुत ज़्यादा करते हैं, कोई प्रेग्नेंट वुमन है, लैक्टेशन मदर है, या कोई बच्चा जिसकी उम्र चार साल से छोटी है, उनको इस टेबलेट का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों यह पूरी जानकारी थी nitrazepam tablet के बारे में, जो बहुत ही अच्छी नींद की दवा है, लेकिन जानलेवा भी हो सकती है अगर ढंग से यूज़ नहीं किया जाए। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी मिली होगी और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित आदिश के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful to medicine users.